हेलो फ्रेंड्स, meetu's Kitchen में आप सभी का स्वागत है।
तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही इंस्टेंट evening snack recipe. ये इवनिंग snack बनाना बहुत सिंपल है दोस्तों, सिर्फ पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए झटपट ये snack recipe शुरू करते हैं। अब सबसे पहले हम स्टफिंग बनाकर तैयार करेंगे। तो एक मिक्सिंग बाउल के अंदर मैं दो ग्रेट किए हुए उबले हुए आलू को डाल देती हूँ। ये मीडियम साइज़ के मैंने दो आलू लिए हैं दोस्तों, आप बड़े साइज़ का एक आलू भी यूज़ कर सकते हो। अब हम इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल देते हैं। साथ ही साथ हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे, आधा चम्मच नमक डाल देते हैं। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार थोड़ा सा कम या ज़्यादा डाल सकते हो। अब हम इसके अंदर एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची का पाउडर डालेंगे और एक चौथाई चम्मच ही मैं इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल देती हूँ। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो मिर्च की क्वांटिटी को कम या ज़्यादा कर सकते हो। आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल देते हैं और आधा चम्मच ही चाट मसाला डालेंगे। चाट मसाला ना हो तो आमचूर पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपके पास उबला हुआ आलू नहीं है और घर में पनीर अवेलेबल है तो ये फिलिंग आप पनीर के साथ भी बना सकते हो। आलू की फिलिंग बिल्कुल तैयार हो गई है। चलिए जल्दी से टेस्टी सा snack बनाते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने लिया है पाव। तो ये लादी पाव है दोस्तों, यहाँ मैं अभी चार पाव का इस्तेमाल कर रही हूँ। इतनी स्टफिंग में आप कम से कम आठ पाव आराम से बना सकते हो। पाव को सबसे पहले हम अलग कर लेंगे और इस तरीके से नाइफ से इसे काट कर दो भागों में कर लेते हैं और साइड से पूरा नहीं खोलना है दोस्तों, एक तरफ से बंद रहने देना है, हल्का सा ही कट लगाना है, आप देख सकते हो। इस तरीके से पाव को काट लेने के बाद इसके ऊपर हम डालेंगे टमाटो केचप। आप इसमें अपने पसंद से कोई भी सॉस लगा सकते हो, जो भी आपके पास अवेलेबल है या आपकी फेवरेट सॉस है वो आप यहाँ यूज़ कर सकते हो। टमाटो केचप मैंने इस पे फैला लिया है। तो आप जल्दी से जो हमने स्टफिंग बनाई है उसे इसके ऊपर रख लेते हैं। स्टफिंग को मैंने इसके ऊपर रख लिया है। अब बारी है हमारे मेन इंग्रेडिएंट की, जो कि बिल्कुल इसे अलग बनाएगा बाकी sandwich से। यहाँ मैंने ये potato chips लिए हैं दोस्तों। आप कोई भी ब्रांड का chips ले सकते हो, किसी भी फ्लेवर का chips यूज़ कर सकते हो। मेरे पास घर में ये वाले chips अवेलेबल थे तो मैं इससे बना रही हूँ। ये मैंने बड़ा पैक लिया है, आप अपने अकॉर्डिंग कितना बनाना है उसके हिसाब से छोटा या बड़ा पैक यूज़ कर सकते हो। अब पैकेट को मैंने काट लिया है और पैकेट के अंदर ही हमें chips को इस तरीके से हाथ से मैश कर लेना है।
तो chips हमारे टूट चुके हैं। अब मैं इन chips के चूरे को इसके ऊपर रखूँगी। ऊपर से हम इसमें थोड़ा सा चीज़ ग्रेट कर देते हैं। चीज़ यहाँ मैंने अमूल का जो ब्लॉक आता है वो लिया है, तो आप पिज़्ज़ा चीज़ भी यूज़ कर सकते हो। आप चीज़ को हमें ऊपर से बस ग्रेट कर देना है और अपने टेस्ट के अनुसार आप इसमें चीज़ डाल सकते हो। ये चीज़ी sandwich बहुत ही टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स। इस तरीके से ये बिल्कुल नए तरीके का sandwich घर पे ज़रूर बनाइएगा। ऊपर से हम इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देंगे और अब sandwich को बंद कर लेते हैं। ये ये देखिए हमारा sandwich हमने तैयार कर लिया है। इसी तरीके से मैं दूसरा sandwich भी बना लूँगी। चलिए जल्दी से इसे हम सेक लेते हैं। तो आप इसे सेकने के लिए sandwich मेकर यूज़ कर सकते हो, लेकिन आज मैं आपको इसे तवे पर सेक कर बताऊंगी क्योंकि sandwich मेकर हर किसी के पास अवेलेबल नहीं होता है। तो तवे पे आप इसे कैसे बनाना है जल्दी से देख लेते हैं। गैस पे तवा गरम कर लेते हैं और थोड़ा सा बटर डालेंगे। बटर ना हो तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब बटर डालने के बाद जैसे बटर मेल्ट हो जाता है, हम अपना sandwich इसके ऊपर रख देंगे। पाव के ऊपर भी हम बटर को लगा लेंगे। तवे पे चीज़ को मेल्ट करने के लिए हमें इसे एक बर्तन से ढकना होगा। तो यहाँ मैंने एक भगोना लिया है छोटे साइज़ का, आप कोई भी बड़ी कटोरी ले सकते हो और लो फ्लेम पे आप इसे सेकिएगा ताकि चीज़ अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो जल्दी से ये भगोना हटाकर चेक कर लेते हैं। तो लगभग दो मिनट में चीज़ आराम से मेल्ट हो जाता है और जो हमारा sandwich है वो भी अच्छे से सिक जाएगा नीचे से। देखिए चीज़ मेल्ट हो गया है, इसे पलट कर दूसरी तरफ से भी सेक लेते हैं। तो ये लीजिए हमारा sandwich बिल्कुल तैयार है। evening instant snack बिल्कुल रेडी हो गया है। पाव ना हो तो ये snack आप ब्रेड के साथ भी बना सकते हो। अब जल्दी से दूसरा पाव भी इसी तरीके से सेक लेते हैं। इसे भी हम ढक कर रख लेंगे। ढकने से चीज़ जल्दी मेल्ट हो जाता है। जब तक हमारा दूसरा sandwich सिक रहा है तब तक मैं आपको दिखा देती हूँ कि हमारा ये sandwich कैसा बना है। ये बहुत ही क्रिस्पी हो गया है फ्रेंड्स। इसे मैं नाइफ से काट के आपको दिखा देती हूँ, ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए हमारा बहुत ही बढ़िया चीज़ी sandwich तैयार है। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा भुजिया डाल दूंगी और उसके बाद मैं इस पर थोड़ा सा टमाटो केचप डाल देती हूँ, एक एक ड्रॉप। उसे ही देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा फ्रेंड्स। और भुजिया के साथ आप इसे सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो यह है ना कमाल की snack recipe, झटपट बनने वाली ये टेस्टी रेसिपी आप अपने घर पर कब ट्राई कर रहे हो जल्दी से कमेंट करके बताओ। आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा। तो चलिए दूसरा sandwich भी बिल्कुल तैयार हो गया है, इसे भी हटाकर चेक कर लेते हैं। और ये देखिए चीज़ कितने अच्छे से मेल्ट हो गया है, बहुत ही बढ़िया चीज़ी sandwich इस तरीके से आप घर पर तवे पे बना सकते हो।
बहुत ही इंस्टेंट बनने वाला snack है और फ्रेंड्स बच्चों को तो बहुत पसंद आने वाला है क्योंकि इसमें हमने चीज़ यूज़ किया है बच्चों का फेवरेट, फिर हमने chips यूज़ किए हैं जो कि बच्चों को बहुत पसंद होते हैं। तो ये लीजिए, इस sandwich को भी मैं आपको काट के दिखा देती हूँ। इसे भी हम इसी तरीके से भुजिया से सर्व कर लेते हैं और ऊपर से थोड़ा सा टमाटो केचप लगा देंगे। तो बच्चों का फेवरेट इंस्टेंट snack बिल्कुल तैयार है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से लाल बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल बटन को ज़रूर दबाइएगा ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।